Good morning friends, welcome to our channel Way to Success और लेकर आया हूं आपके लिए एक सितंबर के सभी latest current affairs जो कि आपके written exam के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही इस बेल आइकन के दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मिल सके। अगर आप इन सभी क्वेश्चंस के pdf चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। तो क्वेश्चन वन है, एशियन गेम दो हज़ार अठारह में तीस अगस्त को जिनसेन जॉनसन ने पुरुषों के पंद्रह सौ मीटर दौड़ में कौन सा मेडल जीता? उत्तर है कै गोल्ड मेडल। तीस अगस्त को जिनसेन जॉनसन ने पंद्रह सौ मीटर दौड़ में गोल्ड मेडल जीता। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो, वायु और ध्वनि प्रदूषण की समस्या को कम करने के लिए किस राज्य सरकार ने अधिकारियों को एक से अधिक सरकारी वाहन नहीं इस्तेमाल करने का आदेश दिया? यानी कि ध्वनि प्रदूषण और जो वायु प्रदूषण की समस्या को कम करने के लिए किस राज्य सरकार ने अधिकारियों को आदेश दिया कि सरकारी वाहन एक से ज्यादा इस्तेमाल नहीं किए जाएंगे? उत्तर है है यानी कि दिल्ली सरकार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में किसने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि सरकार ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से इक्कीस पब्लिक सेक्टर के बैंकों में से विलय करने के लिए बैंकों की पहचान करा करने का निर्देश दिया है? उत्तर है ग ब्लू ब्लूमबर्ग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किसकी अध्यक्षता में भारत और मोरक्को देश के बीच हवाई सेवाओं के लिए संशोधित समझौते पर हस्ताक्षर किए अनुमति दे दी है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कल भी आया था कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किसकी अध्यक्षता में भारत और मोरक्को भारत और मोरक्को देश के बीच हवाई सेवाओं के संबंध में, यानी कि किसकी अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और मोरक्को के बीच हवाई सेवाओं के संबोध सम, संशोधित समझौते पर हस्ताक्षर की अनुमति दे दी? उत्तर है ग अमरिंदर सिंह। क्वेश्चन पांच है, इनमें से किसने पहली बार ड्रोन के इस्तेमाल के लिए एक नीति यानी कि विनियम की घोषणा की? ड्रोन आप जानते होंगे कि जो आप छोटा वो हेलीकॉप्टर कैमरा होता है उसे ड्रोन बोलते हैं। क्वेश्चन पुट अप हो रहा है, इनमें से किसने पहली बार ड्रोन के इस्तेमाल के लिए एक नीति की घोषणा की है? उत्तर है केंद्र सरकार। केंद्र सरकार ने घोषणा की है कि ड्रोन के लिए एक नया नियम बनाया है कि चार सौ फीट से ऊपर नहीं उड़ा सकते ड्रोन को। नेक्स्ट है, छह, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन करंट अफेयर में आया, लेकिन करंट अफेयर का ये क्वेश्चन नहीं है। मैं आपको बता दूं ये करंट अफेयर में क्यों पूछा गया है, क्योंकि उनतीस अगस्त है इसका उत्तर। राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, क्योंकि परसों उनतीस अगस्त थी, इसलिए ये करंट अफेयर में दिया गया है। और आप इस बात का ध्यान रखें कि आपके written exam में आ सकता है, ग्रुप डी हो या ssc, कोई भी आपका एग्जाम हो, आपके written exam में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, क्योंकि उनतीस अगस्त डेट अभी अभी गई है, इसी वजह से ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सात, पश्चिम बंगाल सरकार ने एशियन गेम दो हज़ार अठारह में हेप्टाथलॉन स्पर्धा का स्वर्ण पदक जीतने वाली स्वप्ना बर्मन को इनाम स्वरूप कितने लाख रुपए और सरकारी नौकरी देने की घोषणा की? यानी कि जो स्वप्ना बर्मन थी जिसने हेप्टाथलॉन में स्वर्ण पदक जीता, पश्चिमी बंगाल सरकार ने उसे कितने रुपए इनाम देने की घोषणा की और एक सरकारी नौकरी? उत्तर है ए, दस लाख रुपए देने की घोषणा की और एक सरकारी नौकरी। कल ये क्वेश्चन आया था कि किसने हेप, हेप्टाथलॉन में स्वर्ण पदक जीता, उत्तर था स्वप्ना बर्मन। हेप्टाथलॉन एक इवेंट है जिसमें जिसके अंदर सात इवेंट होते हैं, जिसमें आपका जेवलिन भी होता है, रनिंग भी होता है, हर्डल रेस भी होते हैं, कितने सारे इसमें इवेंट होते हैं और ये पॉइंट बेस्ड होते हैं, यानी कि इसमें पॉइंट मिलते हैं। तो इसमें पश्चिम बंगाल की थी स्वप्ना बर्मन जिसने स्वर्ण पदक जीता, उसको दस लाख रुपए देने और एक सरकारी नौकरी देने की घोषणा की पश्चिम बंगाल सरकार ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, किस आयोग ने अपनी ड्राफ्ट रिपोर्ट में कहा कि देश या इसके किसी पहलू की आलोचना को देशद्रोह नहीं माना जा सकता? उत्तर है बी, विधि आयोग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ, केंद्र सरकार और एशियाई विकास बैंक के बीच, यहां पर देखिए केंद्र सरकार और एशियाई विकास बैंक के बीच तीस अगस्त दो हज़ार अठारह को किस राज्य में सिंचाई की कार्य दक्षता सुधारने हेतु तीन सौ पिछहत्तर मिलियन डॉलर के कर्ज के समझौते पर हस्ताक्षर हो गए हैं? यानी कि ये पूछ रहा है कि किस राज्य में सिंचाई की कार्य दक्षता सुधारने के लिए केंद्र सरकार और एशिया विकास बैंक के बीच तीन सौ पिछहत्तर मिलियन डॉलर के कर्ज के समझौते पर हस्ताक्षर हुए। उत्तर है इसका सी, मध्य प्रदेश राज्य, यानी कि मध्य प्रदेश राज्य की सिंचाई की कार्य दक्षता सुधारने के लिए तीन सौ पिछहत्तर मिलियन डॉलर के कर्ज पर समझौते पर हस्ताक्षर हुए। नेक्स्ट आता है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, भारत और किस देश ने तीस अगस्त दो हज़ार अठारह को आपस में सहयोग बढ़ाने के लिए दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे ध्यान से देखें। उत्तर है ए कंबोडिया। भारत और किस देश ने तीस अगस्त दो हज़ार अठारह को आपस में सहयोग बढ़ाने के लिए दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए? उत्तर कंबोडिया। नेक्स्ट है ग्यारह, निम्नलिखित में से किस राज्य ने तीन नए जिलों के निर्माण हेतु विधेयक को मंजूरी प्रदान की? यानी कि किस राज्य में तीन नए जिले निर्माण होंगे जिसके लिए बिल मंजूर हो गया, यानी कि विधेयक भी पास हो गया है। उत्तर है सी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल में तीन नए जिलों का निर्माण होगा। नेक्स्ट है बारह, एच आर डी मंत्रालय ने नवोन्मेष को बढ़ावा देने के लिए किस रैंकिंग को आरंभ किए जाने की घोषणा की? उत्तर है D Atal ranking. H R D मंत्रालय ने अटल रैंकिंग को निर्माण किया यानी कि आरंभ किया। नेक्स्ट है तेरह, भारत का पहला विश्व मोबिलिटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार अठारह किस नाम से आयोजित किया गया? आज की सीरीज का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके Written Exam में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। भारत का पहला विश्व मोबिलिटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार अठारह किस नाम से आयोजित किया गया? उत्तर है ए मूव नाम से आयोजित किया गया। मैं आपको बता दूं मोबिलिटी शिखर सम्मेलन क्या है। ये एक विज्ञान से जुड़ा सम्मेलन जिसमें विज्ञान के विकास के बारे में सम्मेलन किया जाता है, यानी कि बात की जाती है, एक समिट बिठाई जाती है, तो ये विज्ञान से संबंधित है। नेक्स्ट है, और ये मूव नाम से आयोजित किया गया तीस अगस्त को। नेक्स्ट है चौदह, आज की सीरीज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस भारतीय धावक ने अठारहवें एशियाई खेलों के बारहवें दिन पुरुषों की पंद्रह सौ मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर स्वर्ण पदक की बात आई है। पूछ रहा है कि अठारहवें एशियाई खेलों में बारहवें दिन पुरुषों की पंद्रह सौ मीटर में स्वर्ण पदक जीता। क्वेश्चन पहला ही था ये। उत्तर है B Jinson Johnson. Jinson Johnson ने पंद्रह सौ मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता। लास्ट क्वेश्चन है, पहले सार्क कृषि सहकारिता व्यापार फोरम का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज की सीरीज का। पहले सार्क कृषि सहकारिता यानी कि जो पहला सार्क सम्मेलन होगा जो कि कृषि सहकारिता व्यापार से रिलेटेड होगा, उसका आयोजन किस देश में किया जा रहा है? उत्तर है बी नेपाल में, काठमांडू में किया जा रहा है, जो कि तीस अगस्त को किया गया था, तीस अगस्त से और छह सितंबर के बीच चलेगा। तो आज की सीरीज में इतने ही क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं। मैं आपको बता दूं, जो मैं आपको daily current affair provide कर रहा हूं ये आपके रिटन एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको डेली प्रोवाइड कर रहा हूं, बिल्कुल latest current affair है, इसलिए आप कोई भी वीडियो मिस बिल्कुल ना करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था, कल मिलते हैं नए करंट अफेयर सीरीज के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।